नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। दोस्तों आज की वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके moto g42 के फ़ोन में आप लोग नेट नहीं यूज़ करते हैं फिर भी आपका डाटा ख़त्म हो जाता है, या जो है डाटा स्पीड आपके फ़ोन में इंक्रीज नहीं है, काफ़ी स्लो नेट चलता है, ये सब प्रॉब्लम आज की वीडियो देखने के बाद सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन करिए, डाटा वॉचर आपको सर्च करना है। डाटा वॉचर सर्च करने के बाद यही एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। ध्यान से देख लीजिए एप्लीकेशन को, डाटा वॉचर लिखने के बाद यही जो है लाखों लोगों ने डाउनलोड कर रहा है इस एप्लीकेशन को, आप भी डाउनलोड करके इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ सेटिंग करनी होती है, जैसे कि येस कंटिन्यू का ऑप्शन है तो आपको येस कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फाइनली क्लिक करने के बाद ये एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में ओपन हो जाएगा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी होती है, दो एक स्टेप होता है, इनको आप आसानी से कर सकते हैं। अगर ऐड वगैरह इसको आपको अपने फ़ोन में देखने को मिल रहा है तो इसको कट कर दीजिए और यहाँ पे एक्सेप्ट का ऑप्शन है, एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है डाटा सेव का। यहाँ आप देख सकते हैं डाटा सेव के ऑप्शन को आप लोग ऑन कर दीजिए। इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिए। परमिशन मांगेगा तो एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप जो है डाटा वॉचर को परमिशन दे दीजिए। यहाँ से देखेंगे सभी को परमिशन मिली है, डाटा वॉचर को भी हम यहाँ से परमिशन दे देते हैं। फाइनली इसके बाद हम लोग अपने फ़ोन में बैक आ जाएंगे और हमारे फ़ोन में data saver ऑन हो जाता है। अब आपके फ़ोन में जो नाजायज़ डाटा यूज यूजेज जो ख़त्म होता है, डाटा यूज नहीं करते फिर भी ख़त्म हो जाता है, ये सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।